C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 9, Parimeya Sankhyaein, पृष्ठ एक सौ नवासी। नौ दशमलव एक, भूमिका। आपने संख्याओं का अध्ययन अपने परिवेश की वस्तुओं के गिनने से प्रारंभ किया। इस कार्य में प्रयोग की गई संख्याओं को गणन संख्याएं यानी काउंटिंग नंबर्स या प्राकृत संख्याएं यानी नेचुरल नंबर्स कहा गया था। ये हैं एक, दो, तीन, चार इत्यादि। प्राकृत संख्याओं में शून्य को सम्मिलित करने पर हमें पूर्ण संख्याएं यानी होल नंबर्स अर्थात शून्य, एक, दो, तीन इत्यादि प्राप्त हुईं। इसके बाद पूर्णांक यानी इंटीजर्स प्राप्त करने के लिए पूर्ण संख्याओं में प्राकृत संख्याओं के ऋणात्मकों यानी नेगेटिव्स को सम्मिलित किया गया, जैसे माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, शून्य, एक, दो, तीन इत्यादि पूर्णांक हैं। इस प्रकार हमने संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम को प्राकृत संख्याओं से पूर्ण संख्याओं तक और पूर्ण संख्याओं से पूर्णांकों तक विस्तृत किया। आपका भिन्नों यानी फ्रैक्शंस से भी परिचय कराया गया था। ये अंश बटा हर यानी न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के प्रकार की संख्याएं होती हैं, जहां अंश या तो शून्य या एक धनात्मक पूर्णांक होता है तथा हर एक धनात्मक पूर्णांक होता है। आपने दो भिन्नों की तुलना की, उनके समतुल्य यानी इक्विवेलेंट रूप भिन्ने ज्ञात किए तथा उन पर सभी चारों आधारभूत संक्रियाओं योग, Vyavakalan यानी घटाना, Gunan और Vibhajan का अध्ययन किया। इस अध्याय में हम संख्या पद्धति का और आगे विस्तार करेंगे। हम परिमेय संख्याओं यानी रैशनल नंबर्स की अवधारणा का परिचय देकर उन पर योग, Vyavakalan, Gunan और Vibhajan यानी भाग की संक्रियाएं करना सीखेंगे।
नौ दशमलव दो परिमेय संख्याओं की आवश्यकता। पहले हम देख चुके हैं कि किस प्रकार संख्याओं से संबद्ध विपरीत यानी ऑपोजिट स्थितियों को व्यक्त करने के लिए पूर्णांकों का प्रयोग किया जा सकता है। उदाहरणार्थ, यदि एक स्थान के दाईं ओर तीन किलोमीटर दूरी को तीन से व्यक्त किया जाए तो उसी स्थान से बाईं ओर की पाँच किलोमीटर दूरी को माइनस पाँच से व्यक्त किया जा सकता है। पृष्ठ एक सौ नब्बे। यदि एक सौ पचास रुपये के लाभ को एक सौ पचास से व्यक्त किया जाए तो सौ रुपये की हानि को माइनस सौ से व्यक्त किया जा सकता है। इसी प्रकार की अन्य स्थितियाँ होती हैं जिनमें भिन्नात्मक संख्याएँ यानी भिन्न संबद्ध होती हैं। हम समुद्र तल से ऊपर 750 मीटर की ऊंचाई को तीन बटा चार किलोमीटर से व्यक्त कर सकते हैं। क्या हम समुद्र तल से नीचे 750 मीटर की गहराई को किलोमीटर में व्यक्त कर सकते हैं? क्या हम समुद्र तल से नीचे तीन बटा चार किलोमीटर की गहराई को माइनस तीन बटा चार से व्यक्त कर सकते हैं? हम देख सकते हैं कि माइनस तीन बटा चार न तो एक पूर्णांक है और न ही एक भिन्न। ऐसी संख्याओं को सम्मिलित करने के लिए हमें संख्या पद्धति को विस्तृत करने की आवश्यकता है। नौ दशमलव तीन। Parimeya Sankhyaein क्या हैं? शब्द परिमेय यानी रैशनल की उत्पत्ति पद अनुपात यानी रेशियो से हुई है। आप जानते हैं कि अनुपात तीन अनुपात दो को तीन बटा दो भी लिखा जा सकता है। यहाँ तीन और दो प्राकृत संख्याएँ हैं। इसी प्रकार दो पूर्णांकों p और q, q शून्य के बराबर नहीं है, के अनुपात p अनुपात q को p बटा q लिखा जा सकता है। यही वह रूप है जिसमें Parimeya Sankhyaein व्यक्त की जाती हैं। एक परिमेय संख्या को ऐसी संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसे p बटा q के रूप में व्यक्त किया जा सके, जहाँ p और q पूर्णांक हैं तथा q शून्य नहीं है। इस प्रकार चार बटा पाँच एक परिमेय संख्या है। यहाँ p बराबर चार है और q बराबर पाँच है।
क्या माइनस तीन बटा चार भी एक परिमेय संख्या है? हाँ, क्योंकि p बराबर माइनस तीन और q बराबर चार पूर्णांक हैं। आपने तीन बटा आठ, चार बटा आठ, एक दो बटा तीन इत्यादि जैसी अनेक भिन्न देखी हैं। सभी भिन्न परिमेय संख्याएं होती हैं। क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? दशमलव संख्याओं शून्य दशमलव पाँच, दो दशमलव तीन, शून्य दशमलव तीन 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 इत्यादि के बारे में क्या कहा जा सकता है? इस प्रकार की प्रत्येक संख्या को एक सामान्य भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है और इसीलिए ये परिमेय संख्याएं हैं। उदाहरणार्थ शून्य दशमलव पाँच बराबर पाँच बटा दस, दो दशमलव तीन बराबर तेईस बटा दस, शून्य दशमलव तीन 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 बराबर तीन सौ तैंतीस बटा हजार इत्यादि। पृष्ठ एक सौ इक्यानवे। प्रयास कीजिए। एक, क्या संख्या दो बटा माइनस तीन परिमेय संख्या है? इसके बारे में सोचिए। दो, दस परिमेय संख्याओं की एक सूची बनाइए। अंश और हर। P बटा Q में पूर्णांक P अंश है तथा पूर्णांक Q जो शून्य के बराबर नहीं है, हर है। इस प्रकार माइनस तीन बटा सात में माइनस तीन अंश है और सात हर है। ऐसी पांच परिमेय संख्याएं लिखिए जिनमें से प्रत्येक का ए अंश एक ऋणात्मक पूर्णांक हो और हर एक धनात्मक पूर्णांक हो। बी अंश एक धनात्मक पूर्णांक हो और हर एक ऋणात्मक पूर्णांक हो। सी अंश और हर दोनों ऋणात्मक पूर्णांक हों। डी अंश और हर दोनों धनात्मक पूर्णांक हों। क्या पूर्णांक भी परिमेय संख्याएं हैं? किसी भी पूर्णांक को एक परिमेय संख्या माना जा सकता है। उदाहरणार्थ पूर्णांक माइनस पाँच एक परिमेय संख्या है क्योंकि आप इसे माइनस पाँच बटा एक के रूप में लिख सकते हैं। पूर्णांक शून्य को भी शून्य बराबर शून्य बटा दो या शून्य बटा सात इत्यादि के रूप में लिखा जा सकता है। अतः यह भी एक परिमेय संख्या है। इस प्रकार परिमेय संख्याओं में पूर्णांक और भिन्न सम्मिलित होते हैं। Samtulya Parimeya Sankhyaein.
एक परिमेय संख्या को अलग-अलग अंशों और हरों का प्रयोग करते हुए लिखा जा सकता है। उदाहरणार्थ, परिमेय संख्या माइनस दो बटा तीन पर विचार कीजिए। माइनस दो बटा तीन बराबर माइनस दो गुणा दो बटा तीन गुणा दो बराबर माइनस चार बटा छः। हम देखते हैं कि माइनस दो बटा तीन वही है जो माइनस चार बटा छः है। साथ ही माइनस दो बटा तीन बराबर माइनस दो गुणा माइनस पाँच बटा तीन गुणा माइनस पाँच बराबर दस बटा माइनस पंद्रह है। अतः माइनस दो बटा तीन वही है जो दस बटा माइनस पंद्रह है। इस प्रकार माइनस दो बटा तीन बराबर माइनस चार बटा छः बराबर दस बटा माइनस पंद्रह है। ऐसी परिमेय संख्याएं जो परस्पर बराबर हों, एक दूसरे के समतुल्य यानी इक्विवेलेंट या तुल्य कही जाती हैं। पृष्ठ एक सौ बानवे। पुनः दस बटा माइनस पंद्रह बराबर माइनस दस बटा पंद्रह। कैसे? एक परिमेय संख्या के अंश और हर को एक ही शून्येतर यानी नॉन जीरो पूर्णांक से गुणा करने पर हमें दी हुई परिमेय संख्या के समतुल्य या तुल्य एक अन्य परिमेय संख्या प्राप्त होती है। यह ठीक समतुल्य भिन्न प्राप्त करने जैसा ही है। गुणा की तरह एक ही शून्येतर पूर्णांक से अंश और हर को भाग देने पर भी समतुल्य परिमेय संख्याएं प्राप्त होती हैं। उदाहरणार्थ, दस बटा माइनस पंद्रह बराबर दस भाग माइनस पाँच बटा माइनस पंद्रह भाग माइनस पाँच बराबर माइनस दो बटा तीन, माइनस बारह बटा चौबीस बराबर माइनस बारह भाग बारह बटा चौबीस भाग बारह बराबर माइनस एक बटा दो। हम माइनस दो बटा तीन को माइनस दो बटा तीन, माइनस दस बटा पंद्रह को माइनस दस बटा पंद्रह इत्यादि लिखते हैं। प्रयास कीजिए, रिक्त स्थानों को भरिए। एक, पाँच बटा चार बराबर डैश बटा सोलह बराबर पच्चीस बटा डैश बराबर माइनस पंद्रह बटा डैश। दो, माइनस तीन बटा सात बराबर डैश बटा चौदह बराबर नौ बटा डैश बराबर माइनस छः बटा डैश।
नौ दशमलव चार धनात्मक और ऋणात्मक Parimeya Sankhyaein. परिमेय संख्या दो बटा तीन पर विचार कीजिए। इस संख्या के अंश और Har दोनों ही धनात्मक पूर्णांक हैं। ऐसी परिमेय संख्या को एक धनात्मक परिमेय संख्या कहते हैं। अतः तीन बटा आठ, पाँच बटा सात, दो बटा नौ इत्यादि धनात्मक परिमेय संख्याएँ हैं। माइनस तीन बटा पाँच का अंश एक ऋणात्मक पूर्णांक है, जबकि इसका Har एक धनात्मक पूर्णांक है। ऐसी परिमेय संख्या को ऋणात्मक परिमेय संख्या कहते हैं। अतः माइनस पाँच बटा सात, माइनस तीन बटा आठ, माइनस नौ बटा पाँच इत्यादि ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ हैं। प्रयास कीजिए। एक, क्या पाँच एक धनात्मक परिमेय संख्या है? दो, पाँच और धनात्मक परिमेय संख्याएँ लिखिए। क्या आठ बटा माइनस तीन एक ऋणात्मक संख्या है? हम जानते हैं कि आठ बटा माइनस तीन बराबर आठ गुणा माइनस एक बटा माइनस तीन गुणा माइनस एक बराबर माइनस आठ बटा तीन है तथा माइनस आठ बटा तीन एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। अतः आठ बटा माइनस तीन एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। इसी प्रकार पाँच बटा माइनस सात, छह बटा माइनस पाँच, दो बटा माइनस नौ इत्यादि सभी ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ हैं। ध्यान दीजिए कि इनके अंश धनात्मक हैं तथा Har ऋणात्मक हैं। संख्या शून्य न तो एक धनात्मक परिमेय संख्या है और न ही एक ऋणात्मक परिमेय संख्या। माइनस तीन बटा माइनस पाँच के बारे में क्या कहा जा सकता है? प्रयास कीजिए। एक, क्या माइनस आठ एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है? दो, पाँच और ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ लिखिए। पृष्ठ एक सौ तिरानवे। आप देखेंगे कि माइनस तीन बटा माइनस पाँच बराबर माइनस तीन गुणा माइनस एक बटा माइनस पाँच गुणा माइनस एक बराबर तीन बटा पाँच है। अतः माइनस तीन बटा माइनस पाँच एक धनात्मक परिमेय संख्या है। इस प्रकार माइनस दो बटा माइनस पाँच, माइनस पाँच बटा माइनस तीन इत्यादि धनात्मक परिमेय संख्याएँ हैं।
प्रयास कीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएँ ऋणात्मक Parimeya Sankhyaein हैं? एक, माइनस दो बटा तीन, दो, पाँच बटा सात, तीन तीन बटा माइनस पाँच, चार, शून्य, पाँच, छः बटा ग्यारह, छः, माइनस दो बटा माइनस नौ। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक विकास सांगवान। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.